स्वागत है दोस्तों आप सभी का आपके अपने YouTube channel medicine मंथन में, जहां पर पाते हैं दवाइयों के बारे में संपूर्ण जानकारी। तो दोस्तों अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और साथ ही साथ बेल आइकन का बटन दबाएं, जिससे कि लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो दोस्तों पेश कर रहा हूं फेमोटिडिन टैबलेट्स। चलिए जान लेते हैं इस टैबलेट के कंपोजिशन के बारे में। तो दोस्तों यह टैबलेट आपको 10 एम जी, बीस एम जी तथा 40 एम जी के कंपोजिशन में उपलब्ध मिल जाएंगे। तो दोस्तों चलिए जान लेते हैं इस टैबलेट के रेट के बारे में। तो दोस्तों यह टैबलेट आपको 50 पैसे से लगाकर दो रुपये प्रति टैबलेट के हिसाब से मिल जाते हैं। तो दोस्तों चलिए जान लेते हैं इस टैबलेट के कुछ पॉपुलर ब्रांड नेम के बारे में, जो कि आपको मार्केट में Famocid_Tablet के नाम से, Topcid_Tablet के नाम से, Famtac_Tablet के नाम से, Fadine_Tablet के नाम से, Facid_Tablet के नाम से इत्यादि के नामों से किसी भी मेडिकल शॉप या केमिस्ट की दुकान पर आसानी से उपलब्ध मिल जाते हैं। तो दोस्तों चलिए जान लेते हैं इस टैबलेट के यूज के बारे में। इस टैबलेट का प्रयोग पेट में अल्सर की समस्या हो उसको ठीक करने के लिए प्रयोग में लाया जाता है। एसिडिटी की समस्या हो उसमें इस टैबलेट का प्रयोग बहुत ही अच्छा माना जाता है। पाचन संबंधित समस्या हो उसको ठीक करने के लिए इस टैबलेट का प्रयोग करते हैं। सीने में जलन हो रहा हो उसमें इस टैबलेट का प्रयोग बहुत ही अच्छा माना जाता है। अग्नाशय या छोटी आंतों में समस्या हो उसको ठीक किया जाता है। बदहजमी की समस्या हो उसमें इस टैबलेट का प्रयोग करते हैं। प्रेगनेंसी में गैस के कारण पेट दर्द करता हो उसमें इस टैबलेट का प्रयोग करते हैं। अपच की समस्या हो उसमें इस टैबलेट का प्रयोग किया जाता है। पेट में गैस से जुड़ी सभी समस्याओं को ठीक करने के लिए इस टैबलेट का प्रयोग किया जाता है। तो दोस्तों चलिए जान लेते हैं इस टैबलेट के डोज के बारे में। यह टैबलेट आपको खाना खाने से पहले या खाना खाने के बाद लेने की सलाह दी जाती है। यह टैबलेट आपको दिन में एक से तीन टैबलेट आवश्यकता के अनुसार ले सकते हैं। तो दोस्तों, चलिए जान लेते हैं इस टैबलेट के साइड इफ़ेक्ट के बारे में। यदि आपने इस टैबलेट का सेवन किए हैं तो आपको निम्न साइड इफ़ेक्ट दिखाई दे सकते हैं, जिनमें आपको कब्ज की समस्या हो सकती है, सिर दर्द करने लगता है, दस्त लगने लगता है, चक्कर आ सकता है, मुंह सूख सकता है, घबराहट हो सकती है, शरीर पर खुजली होने लगता है इत्यादि की समस्याएं दिखाई दे तो इस टैबलेट का सेवन करना बंद करें और अपने किसी नज़दीकी डॉक्टर की सलाह लें। तो दोस्तों, चलिए जान लेते हैं कि कुछ बीमारी जिनमें यह टैबलेट लेने की सलाह नहीं जा नहीं दी जा सकती है, जिनमें है गुर्दे की बीमारी हो, लीवर रोगी हो, धूम्रपान से संबंधित बीमारी हो, खून की कमी हो, तो दोस्तों यह टैबलेट वह व्यक्ति ना ले। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। जय हिंद।